रूप निखारने के लिए कीजिए एलोवेरा का इस्तेमाल उजदिय गुणों से बडपूर एलोवेरा स्किन की समस्याओं का बेहतरिन इलाज है एलोवेरा में विटामिन A, C और E काफी मातरा में पाया जाता है जो हेल्दी सेल गरोथ को प्रमोट करते हैं एलोवेरा रक्त संचार बढ़ाने में असरदार होता है एलोवेरा जैल का इस्तेमाल चेहरे को कलीन करने के लिए किया जाता है इसके इस्तेमाल से स्किन का सावलापन कम होता है इसमें एंटियोक्षिडेंट की मातरा ज्यादा होती है जिसे लगाने से चेहरे पर चमक बरकरार रहती है इसके सेवन से चेहरे पर मौझूद फाइन लाइन्स कम हो जाती है स्किन के लिए उपियोगी एलोवेरा का इस्तेमाल स्किन को टाइट करने के लिए भी किया जाता है इसमे विबिन्त रहके फाइटो केमिकल्स मौझूद होते हैं जिसकी वज़ाए से स्किन की सेहत में सुधार होता है इसके सेवन से स्किन में नमी बनी रहती है और स्किन डैमेज का खत्रा भी कम रहता है आईए जानते हैं कि स्किन पर एलोवेरा का इस्तेमाल किन-किन समस्याओं का उपचार करने के लिए करें नमबर एक रिंकल्स के लिए एलोवेरा में एंटी अक्षिडेंट की बरपूर मात्रा होती है यह तवचा पर मवजूद महीन रेखाओं को साप करने का काम करता है यह एक बेस्ट और नेचुरल एंटी एजिंग प्रोडेक्ट है नमबर दो तवचा को मॉस्चराइज करता है एलोवेरा जैल से तवचा की मसाज करने से तवचा को पोशन मिलता है और वह अंदूरनी तोर पर भी मॉस्चराइज होती है एलोवेरा जैल में करीब 95% पानी होता है जो तवचा को हाइडरेट करके तवचा को गलोइंग बनाने में मदद करता है एलोवेरा जैल से मसाज करने से यह तवचा के रूखेपन को कम करता है नमबर तीन खुझली को करे दूर अगर आपको भी चेहरे पर खुझली की समस्या परिशान कर रही है तो रोज दिन में एक बार एलोवेरा जैल से चेहरे की मसाज अवश्या करें ऐसा करने से खुझली दूर होने के साथ रेडनेस और दानों की समस्या भी आसानी से दूर होगी एलोवेरा जैल में मजूद एंटी एंपलीमेंटरी और एंटी फंगल गुन कुजली को आसानी से दूर करते हैं नमबर च्यार तवचा की उमर बढ़ने से रोकता है एलोवेरा जैल में विटामिन C, E और बीटा कैरोटीन परपूर मातरा में होता है इसलिए इसमें एंटी एजिम गुन होते हैं इसमें रोगान उरोधी गुन भी होते हैं और यह सूजन रोधी है यह तवचा के दाग दब्बों को मिटाने और उमर की रेखाओं को कम करने में भी मदद करता है इसके अतिरिक्ति हैं शरीर में कोलेजन के उत्पादन और तवचा की लोच को बढ़ाने में मदद करता है इसमें मुझूद विटामिन E तवच्चा की जुरियों और फाइन लाइन्स को आसानी से दूर करता है नमबर पाँच एलोवेरा जेल से चेहरे पर आता है निखार एलोवेरा जेल फेस पर लगाने से ये आपके चेहरे की स्किन टोन को हल्की करने में मदद करता है इसके लिए आप रोज रात को अपने चेहरे को फेस वास से दोएं और उसके बाद अपने फेस पर एलोवेरा जेल लगाकर हल्की सी मसाज करें इसके बाद आप पूरी रात इसको छोड़ दें अगली सुबह चेहरा पानी से दो लें ऐसा करने से कुछ दिनों में ही निखार दिखने लगेगा नमबर छे तवच्चा के रोम छिद्रों को साप करता है सोमय एक्सपोलियेशन में तवच्चा को गोरा करने और मर्थ तवच्चा कोशिकाओं परदूसकों और अतीरिक तेल को हटाकर तवच्चा को साप करने के लिए सबसे अच्छा एलोवेरा जेल चुने इस प्रकार यह मुहासों, दागदबों और बलेक हेड्स को कम करने में मदद करता है यह विश मुक्त जैल तवच्चा के चिद्रों को भी कसता है लोच में सुदार करता है, तवच्चा की कोशिकाओं की मरमत करता है और नियमित रूप से लगाने पर मेलैनिन उत्पादन को नियंत्रित करता है नमबर साथ, सेविंग के बाद की रेडनेस कम करे सेविंग के बाद चेहरे की रेडनेस को कम करने के लिए एलोवेरा जेल का इस्तेवाल किया जा सकता है अलोवेरा जैल में एंटी इंफलीमेंटरी गुण होते हैं यह चेहरे की सूजन और जलन को कम करते हैं इसके लिए फ्रेस अलोवेरा जैल लें इसे सेविंग के बाद अपने चेहरे पर लगाएं दस मिनिट बाद ठंडे पानी से दो लें चेहरे पर दो से तीन बार अलोवेरा जैल लगाने से रेडनेस और जलन से रात मिलेगी आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं ऐसी ही स्वास्तवर्दक जानकारी की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को शेर करना ना बूलें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दन्यवाद सवस्त रहो और मस्त रहो